स्वागत है दोस्तों आप सभी को Techie Raj YouTube Channel पर। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने
Redmi Go या फिर।
किसी भी Redmi मोबाइल में आपको कॉल बियरिंग कनेक्शन प्रॉब्लम और Invalid MMI Code का प्रॉब्लम आ रहा है तो इसे आप कैसे फिक्स कर सकते हैं इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। वीडियो के साथ बने रहिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को दबा देना। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए ये प्रॉब्लम हमें कब कब आता है और इसका क्या क्या सॉल्यूशन है मैं आपके सारा यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। सबसे पहले तो दोस्तों आप जो कोड यहाँ पे डायल कर रहे हो मेक श्योर कर लीजिए कि वो कोड सही है, ठीक है। कभी-कभी कोड गलत होने पर भी आपको यहाँ पे ये प्रॉब्लम शो होगा। अभी सॉल्यूशन क्या है दूसरा दोस्तों, यहाँ पे देखिए सबसे पहला सॉल्यूशन तो आपको सेटिंग्स पे जाना है। उसके बाद में आपको एकदम नीचे आके यहाँ पे ढूंढना है। यहाँ पे आपके मोबाइल में शायद आपको एप्लीकेशन मैनेजर शो करे, ऑल एप्लीकेशन ऐप्स शो करे या फिर इंस्टॉल्ड ऐप्स, उस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे दोस्तों आपको कॉल मैनेजमेंट ढूंढना है या फिर कंटेक्ट एंड डायलर आपको शो होगा, ठीक है। मेरे मोबाइल में कंटेक्ट एंड डायलर है, आपके मोबाइल में शायद कॉल मैनेजमेंट या फिर कॉल आपको शो होगा। उस पर क्लिक करके दोस्तों आपको यहाँ पे स्टोरेज यूसेज पे या फिर स्टोरेज पे आना है और यहाँ पे आपको क्लियर डाटा पे क्लिक करके इसे क्लियर कर देना है, ठीक है। या फिर दोस्तों यहाँ पे आपको पहले फोर्स स्टॉप पे क्लिक करना है, उसके बाद में यहाँ पे क्लियर डाटा पे क्लिक करके सारा क्लियर कर देना है। उसके बाद में ऐप परमिशन पे जाके ये सारा परमिशन आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद में दोस्तों जाके जो है आप डायलर में जाके कोई भी कोड आप रिक्वेस्ट करके देखिए, कोड भी कोई कोड डायल करके देखिएगा, आपका प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। बाई चांस दोस्तों यदि नहीं होता है, बाई एनी चांस, देखिए 90% तो चांसेस है आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो ही जाएगा। बाई चांस नहीं होता है तो फाइनल ऑप्शन है कि दोस्तों आप अपना सेटिंग में जाके एडिशनल सेटिंग में चले जाइए और यहाँ से दोस्तों बैकअप एंड रीसेट में जाके अपना सिस्टम सेटिंग को जो है वो रीसेट कर लीजिएगा। उसके बाद में तो आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगा। Thanks for watching.